TV9 Bharatvarsh की टीम जब Frontline से एक एक हालात आपको बता रही है तो उसी बीच Frontline के साथ बसे उन इलाकों को भी दिखा रही है जहां पर लगातार यूक्रेनियन साइड से जो हाइमार्स के जरिए हमले हुए हैं। आप देखिए, ये लोगों के घर हैं, ये सीमा पर रहने वाले लोगों के घर हैं और यहाँ देखिए कि यहाँ पर जब हाइमार्स से अटैक हुआ तो यहाँ किस हालत में ये घर किस तरीके से तबाह हो गया है और ये चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हाइमार्स के हुए हमले का यहाँ पर क्या असर पड़ा है। और TV9 की टीम इस जगह पर मौजूद है जहां पर दो तीन दिन पहले ये हमला हुआ। अब आप सोच सकते हैं कि इस तरह के हमले के बीच में मौजूद होकर TV9 की टीम आपको ये बताने और दिखाने की कोशिश कर रही है कि देखिए यहाँ के हालात क्या हैं और यहाँ पर रहने वाले लोगों की ज़िंदगी कितनी चुनौतीपूर्ण है, कितने खतरे से भरा हुआ है। और इस बीच जो Frontline पर हम मौजूद हैं, Frontline के पास में यहाँ सीमावर्ती जो इलाके हैं, जो बस, जो गांव है, जो छोटे-छोटे टाउन है, वहाँ पर किस तरीके से सिविलियन पर अटैक होता है, वो चीज़ हम आपको यहाँ दिखाने की और बताने की कोशिश भी कर रहे हैं। मकसद ये है कि इस महायुद्ध के हर एंगल को हम आप तक ला सकें, इस महायुद्ध से जुड़े हुए हर पहलुओं को आपको बता सकें, क्योंकि ये महायुद्ध केवल रूस और यूक्रेन का युद्ध नहीं है, बल्कि ये महायुद्ध इस दुनिया के हर व्यक्ति से जुड़ा हुआ है, क्योंकि इस महायुद्ध के परिणाम पर ही निर्भर करता है कि हम और आप बचे रहेंगे या नहीं। इस महायुद्ध के परिणाम पर ही निर्भर करता है कि मानवता बची रहेगी या नहीं। और इसीलिए इस युद्ध को समझना जरूरी है, इस युद्ध के अलग-अलग पहलुओं को समझना जरूरी है और इस युद्ध से जुड़े हुए उन दायरों को भी समझिए जहां पर कि लगातार जो दोनों देश की सेनाएं हैं वो ना सिर्फ एक दूसरे पर अटैक कर रही है, बल्कि किस तरीके से सिविलियन पर अटैक कर रही है। और जब मैं आपसे बात कर रहा हूं उस वक्त भी लगातार धमाके की आवाज़ आ रही है, क्योंकि इसके ठीक पीछे में वो Frontline है जहां से हम लौट रहे हैं। कैमरामैन अमित बालियान के साथ Manish Jha, TV9 Bharatvarsh, रूस यूक्रेन बॉर्डर।
युद्ध है तो शहीद भी होंगे और शहीद है तो उनका सम्मान भी होना चाहिए, क्योंकि कोई देश कितना महान है ये इस बात से निर्भर करता है कि वो अपने शहीदों का कितना सम्मान करता है। और जब आप रूस में खास करके किसी भी इलाके में जाएं, हालांकि आपको यूरोपीय देश में भी बहुत सारे जगह वॉर मेमोरियल दिखाई देंगे। हम अभी इस वक्त जिस स्वातलोवा के वॉर मेमोरियल में मौजूद हैं, ये पिछले कुछ महीनों पहले तक यूक्रेन का वॉर मेमोरियल था। यहाँ पर यूक्रेन ने दरअसल इस वॉर मेमोरियल में ये बताने और जताने की कोशिश की थी कि जो यूक्रेन के सैनिकों ने द्वितीय विश्व युद्ध में भाग लिया वो उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच, जो हम समझते हैं, लेकिन सोवियत संघ के लिए, रूस के लिए ये वॉर मेमोरियल 1941 से 1945 का बीच है। उसके भी हम आपको नमूने दिखाएंगे। और commander, please tell me something about this war memorial.
Это, наш, это наши предки, и мы достойны их, и будем всегда чтить их память, а также э, будем всегда быть, как для, они для нас примером. И то, что они защищали и освободили нашу землю, мы делаем то же самое сейчас здесь, на этой земле.
तो 24 फरवरी 2022 को जब युद्ध शुरू हुआ और युद्ध शुरू होने के बाद रूसी सैनिक इस शहर में आए, इस शहर को उन्होंने अपने कब्जे में लिया, यूक्रेन की सैनिकों को पीछे धकेला और उसके बाद इस वॉर मेमोरियल को फिर उन्होंने रिस्टोर करने की कोशिश की है। और इस वक्त देखिए ये अखंड ज्योति है, ये अखंड ज्योति उन वीरता का को सलाम है, उन शहीदों को सलाम है जिन्होंने अपनी जान को न्यौछावर किया इस मातृभूमि की रक्षा के लिए। और आप देखिए द्वितीय विश्व युद्ध के इस वॉर मेमोरियल में तमाम उन शहीदों के नाम मौजूद हैं जो जिन्होंने अपनी शहादतें दी है, उन सब के नाम यहाँ पर मौजूद हैं। और ये केवल शहीद केवल रूस के शहीद नहीं थे, ये यूक्रेन के भी शहीद थे। बस अंतर ये हुआ कि यूक्रेन ने इस वॉर मेमोरियल का भी नामकरण चेंज किया, इसकी आइडेंटिटी को भी चेंज किया। इस वक्त अमित आपको दिखा रहे, देखिए इस वॉर मेमोरियल में चारों तरफ उन शहीदों के नाम हैं जो इस इलाके के थे। इस इलाके के उन वीर सैनिकों ने अपनी जान कुर्बान की थी ताकि वो उस समय हिटलर की जर्मनी यानी नाजी जर्मनी को उस समय हरा सके। लेकिन इस वक्त देखिए कि मैं आपको एक छोटा सा फर्क दिखाता हूं जिससे आपको लगेगा कि देखिए जो यूक्रेन और रूस के बीच का अंतर क्या है। जब इस वॉर मेमोरियल को बनाया गया तो इस वॉर मेमोरियल को रूस ने उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच का वॉर मेमोरियल दिखाया, जो क्योंकि पश्चिमी देश, यूरोपीय देश के नज़र में या दुनिया के नज़र में ये वॉर में वॉर जो है वो उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक चला। लेकिन रूस के लिए सोवियत संघ ने इस सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एंट्री की थी 1941 में, और इसीलिए अब इस वॉर मेमोरियल को चेंज करके इसे फिर से 1941 से 1945 का बनाया जा रहा है, ताकि जो पैट्रियोटिक वॉर के तौर पर सोवियत संघ जिस वॉर को मानता है, उस वॉर के प्रतीक के तौर पर, उस वॉर मेमोरियल के तौर पर इसको याद रखा जा सके। और अब इसके रिस्टोरेशन हो रही है, क्योंकि आप जो यहाँ पर देखते हैं बड़े से सैनिक की मूर्ति, इस पर भी जब लिबरेशन के समय में कुछ महीने पहले जब रूस और यूक्रेन के सैनिकों की लड़ाई हो रही थी तो इस जो आप देख रहे हैं सैनिक की मूर्ति, इस पर भी हमले हुए थे, गोलियों की बौछार लग गई थी, जिसकी वजह से ये डैमेज हो गया था और अब इसको रिस्टोर किया जा रहा है। तो ये हम आपको रूस यूक्रेन बॉर्डर पर स्वातलोवा के वॉर मेमोरियल से दिखा रहे हैं कि देखिए इस वॉर मेमोरियल में कितना फ़र्क आ गया है कुछ महीनों में, और इस वॉर मेमोरियल के जरिए ये युद्ध पूरी दुनिया को क्या संदेश दे रहा है। कैमरा अमित बालियान के साथ Manish Jha, TV nine Bharatvarsh, Svatalovo, रूस यूक्रेन बॉर्डर।
Patriotic War from all over the Soviet Union and right now uh, from all over the Russian and our friends from uh, some other countries.
Okay, Amit, इस युद्ध में कौन भाग ले रहा है? आज जो युद्ध हो रहा है उसमें कहाँ से लोग आए हैं, कहाँ के सैनिक हैं, ये कमांडर अलेक्जेंडर बताएंगे। So yes commander, please repeat, who are the soldiers, where they are coming from and who are participating in your battalion?
Как и тогда, что вот эти все фамилии, которые вы видите, погибшие воины, это со всего, со всей России, со всего Советского Союза. То есть там здесь есть из и Тар, и Татарстана, из Казахстана, из Белоруссии, из, и чеченцы, и украинцы здесь, которые освобождали эту роль. Что и сейчас происходит? Сейчас тоже со всей России вся, все люди объединились для того, чтобы освободить нашу землю, потому что Украина испокон веков была наша земля, потому что я украинец, я русский. И мне нужно сейчас освободить на свою землю.
Uh, uh, in the end of his speech, he repeated uh, what he said earlier. Uh, yes, in the end of his speech, he told that he feels himself, uh, he's Ukrainian, and this, in the same time, he feels himself Russian.
I understand. Okay. तो देखिए, इनका कहना यह है कि इस युद्ध को लड़ने के लिए आज एक बार फिर सोवियत, पूर्व सोवियत संघ के जो टेरिटरी थी उसके अलग-अलग लोग आए हैं, वैसे ही जैसे दूसरे विश्व युद्ध के दौरान वो आए थे। मसलन कमांडर अलेक्जेंडर का जन्म यूक्रेन में हुआ था, तो वो यूक्रेनियन भी खुद को महसूस करते हैं और साथ ही साथ वो रशियन भी महसूस करते हैं, और यही इस युद्ध की सबसे बड़ी पहचान है कि दो ये डिसाइड करते हैं कि धर्म किसके साथ है। कैमरामैन अमित बालियान के साथ Manish Jha, TV nine Bharatvarsh, रूस यूक्रेन बॉर्डर।